तो की हाल चाल सबके, आशा करता हूँ सब बढ़िया होंगे। दोस्तों फिर से आपका बहुत स्वागत है आपका चैनल Gamer Nilu में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Pubg mobile के एक न्यू मोड के बारे में। अगर आपने आज Pubg mobile को ओपन किया होगा तो आपने देखा होगा कि Pubg mobile के अंदर एक नया मैप, मैप तो नहीं बोल सकते हैं, लेकिन एक नया मोड आया हुआ है जो कि काफ़ी ज़्यादा औसम है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, कहीं भी स्किप मत करना। तो चलो यार वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस जैसे ही हम लोग यहाँ पे अपने इन गेम लॉबी पे आते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे हमें एक नया मोड देखने को मिलता है जो कि प्ले लैब में हमारा है, ठीक है। तो चलिए हम लोग यहाँ से प्ले लैब को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे हमें देखिए यहाँ पे मिला है Bluehole Mode, ठीक है। Bluehole Mode एक नया आया हुआ है जो कि एरेंगल मैप ही है। तो चलिए मैं आपको इसे ओपन कर देता हूँ, उसके बाद समझा देता हूँ कि ये क्या कुछ है, इसमें हम लोग कैसे सर्वाइव कर सकते हैं और इसे कैसे अच्छे से खेल सकते हैं। तो ये जो ये जो मैप है ये पूरा कनेक्शन ये मतलब हमारे जोन से है, ठीक है। ब्लू जोन जो हमारा पीछे से आता है ना, ये उसी जोन से कलेक्शन है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जब भी आप ब्लू जोन के अंदर रहोगे तो आपका हेल्थ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे कुछ ही एरिया मिलता है हमें सेफ खेलने को, बाकी तो ब्लू जोन में सारा ढकी जाता है। तो सभी चीज़ें मैं आपको अभी दिखाता हूँ। तो चलिए वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर देते हैं और डायरेक्ट चलते हैं अपने मैच के अंदर। लेकिन चलिए कुछ और चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ जो कि इस मैप से रिलेटेड है। पहली बात तो इसमें यार साठ साठ चौंसठ ऐसे ही कुछ बंदे आते हैं, ज़्यादा बंदे आते नहीं है, हंड्रेड बंदे नहीं आते हैं, ठीक है। इस मैप में मैंने दो तीन बार खेला और एक चीज़ मेरे साथ हमेशा हुई, जो भी हमारे चार बंदे आते हैं ऑटो मैचिंग से एक एग्जिट कर जाता है। ये तो इत्तेफाक ही है, लेकिन फिर भी मेरे जितने मैच, तीन मैच खेला मैंने, तीनों रैंडम के साथ खेला, एक बंदा हमेशा लेफ्ट कर गया, बाकी तीन के साथ हम लोग खेल ही रहे हैं। ये मैप आप लोग एफ पी पी में नहीं खेल सकते हो, सोलो और डुओ पे नहीं खेल सकते हो, ये स्क्वाड के साथ खेल सकते हो। सोलो अगर खेलना है तो सोलो भी स्क्वाड खेल सकते हो, ऑटो मैच मेकिंग इसमें ऑफ हो जाती है। तो ये एक सही चीज़ है। अगर आपको रैंडम के साथ नहीं खेलना पसंद, मतलब पसंद नहीं है खेलना, तो फिर आप ऑटो मैचिंग को बंद करके खेल सकते हो। यहाँ पे आप लोग मैप में देख सकते हो जो ब्लू जोन का एरिया है, यहाँ पे इसके अंदर आपको लैंड नहीं करना है वरना आपका हेल्थ जाएगा, ठीक है। तो बहुत छोटा सा एरिया दिया है, सेफ जोन, इसमें जोन पहले से बन जाता है, ये भी मैं आपको बता देता हूँ, इसमें जोन पहले से बन जाता है, इसका नहीं है मतलब दिक्कत नहीं है कि बाद में जोन बनेगा हम लोग को लैंड करने के बाद। तो इसका आप लोग देख के अच्छे से उतर सकते हो। बस छोटा सा एरिया मिलता है हमें जोन में, जोन के अंदर, बाकी तो पूरा यार वो ब्लू जोन से कवर हो जाता है। उसके अंदर अगर हम लोग जाएंगे तो हेल्थ हमारा बहुत तेज़ी से कम हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पे मैंने ब्लू जोन जो वहाँ पे मतलब सर्कल के अंदर बनता है उसके पास में ही लैंड किया है मैंने। यहाँ से मैं थोड़ी सी लूट कर लिया। उसके बाद चलिए मैं जोन के अंदर जाके दिखाता हूँ कि वहाँ पे हमें किस तरह से डैमेज होता है, ज़्यादा होता है, फास्ट होता है कि कम होता है, वो सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा। लेकिन इसके अंदर कुछ फैक्ट्स और है, मैं वो भी आपके सामने क्लियर कर देता हूँ। इसमें हमारा रैंकिंग नहीं बढ़ेगा, ठीक है, या तो आप लोग को पता ही होगा, वो सिर्फ हमारा नॉर्मल क्लासिक वगैरह मैच में होता है और रैंकिंग तो नहीं बढ़ेगा। इसमें हमारा जो रिवाइव वगैरह करते हैं फास्ट होता है और हीलिंग वगैरह भी थोड़ा सा फास्ट होता है, लेकिन रिवाइव बहुत ज़्यादा तेज़ है। तो देखिए हम लोग यहाँ पे जोन के जैसे ही अंदर आए ब्लू जोन के अंदर, तो यहाँ पे हमारा हेल्थ जाना स्टार्ट हो गया है।
I think ये फर्स्ट जोन है इसलिए यहाँ पे कम कम जा रहा है, लेकिन आप जब जैसे जैसे जोन छोटा होगा वैसे ही आप इसके अंदर जाते रहोगे और आपका हेल्थ भी काफ़ी तेज़ी से जाता रहेगा। तो यार यही थी इस मैप की कुछ बेसिक सी जानकारी जो मैंने आपको बता दिया। अगर आप खेलते वक्त अगर ये मिस करते हो तो आप बहुत जल्दी मर जाओगे, क्योंकि मैंने जितने रैंडम के साथ खेला बहुत लोग बीच में जोन में जाके कूद रहे थे देखने के लिए क्या है, तो वहाँ पे जाके मर ही रहे थे और कुछ हो नहीं रहा था उनका, ठीक है। तो मैंने सारी चीज़ें आपको क्लियर कर दी है। अगर आप इसके लिए टिप्स एंड ट्रिक्स चाहते हो, वैसे ये टट्टी मोड मेरे को लगा उतना कुछ खास पसंद नहीं आया, अगर आपको पसंद आया तो आप मुझे कमेंट में बताना, और कैसा लगा ये अपना ओपिनियन मुझे कमेंट सेक्शन पर जरूर बताना। मेरे को तो सच्ची बोलो एकदम बेकार सा लगा, ये क्या कुछ ला रहे हैं, एंगल 2.0 ले आओ भाई, कुछ तो अच्छा मिल जाए, लेकिन नहीं, ये लोग अपना कुछ नया नया मोड घुसा रहे हैं। और हाँ, मैं आपको कुछ चीज़ें और बता देता हूँ, इसके अंदर कुछ मैप जो हमारे PUBG mobile के मैप है ना, उसमें भी अपडेट आ गया है। अगर आप लोग अपडेट नहीं किए हो तो अपडेट कर लेना, अब मैप को मतलब डाउनलोड कर लेना, ठीक है, क्योंकि मैप भी हमारा सारा डाउनलोड जो था वो हट गया है, तो कुछ कुछ मैप आप लोग को डाउनलोड मिल जाएगा, लेकिन बस सारा नहीं मिलेगा, तो आप लोग मैप को डाउनलोड कर लेना। अगर आप किसी कस्टम पे जाते हो बिना देखे, ठीक है, तो वहाँ से हटा देंगे आप लोग को, मतलब ऑटोमेटिक आप हट जाओगे, फिर आप बोलोगे भाई मेरा तो मैप ही डाउनलोड नहीं है। तो ये वाला अपडेट को अच्छे से मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। I hope यार आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद वीडियो पे एक लाइक जरूर करना, दोस्तों को शेयर करो ताकि सारी इन्फॉर्मेशन लोगों तक पहुंच जाए। इस वीडियो में एम करते हैं हम लोग यार 500 लाइक के, 500 लाइक तो बनते ही हैं मेरे भाई, कर दो किसी तरह अगर हो पाए तो, आपके हाथ में ही है। अब मैं मिलता हूँ सबसे नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।